लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्टरा चैनल्स को सब्सक्राइब करें और डेल आइकुन को प्रेस करें पक्राइब करें मिडनाइट पूरे दिन में कब कौन सा क्या महरत निकलेगा ये किसे इंसान को नहीं पता होता इंसान दिन के उजाले में नहीं सोचता है सोचता है तो वो काली अंधिरी रात में ब्लैक मतलब प्रीम बदला डर वासना अर इंसाब का ररंग है ब्लाक झाम अंव अींढ वित बात कलर मेंदोरकिंश्मा सृर ये जेंग और है लिए UM लाफ, सान्त Ч vir ये किसमास आपने साने तरे इंस को प्रेष लुड ये स्म अट है अित किसे क्रेए पार्णे Engineering झाल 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 मुझे विश्वाद से सब गुनाओं की सजा है अगर पकड़ा जाए तो पकड़े गए गुनाओं को सजा मिलेगी नहीं तो वो आजाद है झाल झाल तो दिखाई नहीं देता है क्या कहा देखकर गाड़ी चला रहे हो आप लोगों ने अचानक स्लोग किया तो आई आई कुन्ट स्टाप ज्यादा चोट रहे है हम हास्पिटल चलते हैं नहीं उसकी कोई जरुवत नहीं अरे यह बाइक भी स्टार्ट नहीं हो रही है अरे खूर निकल रहा है हास्पिटल चलते हैं मैं मैं ड्रॉप कर दूँगा कहा ना उसकी जरुवत नहीं अरे सुन लोग हॉस्पिटली चलते हैं और जाते वग कोई वाक्शॉप मिले तो वहीं पर गाड़ी ठीक करवा देंगे चल चले चलो यहां पास में एक हॉस्पिटल है मेरी गाड़ी में चलते हैं अल्ट रॉप यू अगर जैने चल आज़ा लोग हॉस्पिटली चलता है लोग हॉस्पिटल बाइद वे आइम डेविड शान क्या करते हो जोनलिस्ट हूँ डेली टाइम्स वो भी डेप्यूटेशन में अच्छा वो बिल्कुल ठीक है डरने की ज़रूत नहीं है पेन किलर दे दिया है एक सरे आने तक आपको इंतजार करना होगा फ्रैक्चर हुआ नहीं है इसलिए आप लोग इन्हें ले जा सकते हैं यहां का पेशंट आपके साथ आया था ना जियां वो आदमी दिखाए नहीं दे रहा है वाट बगल वाले पेशंट ने बताया कि वो बैकडूर से बाहर चला गया डामिट च्छ शान काम डाउन वो किसी जरूरी काम से बाहर आप चला गया होगा इस क्रिस्मस एव मैं और नाट इस तिल यंग अरे आप जानते क्या हो I have to find him विणो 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 क्या हुआ नहीं कुछ नहीं कुछ पता नहीं चल पा रहे कि वो कहां गया होगा वैसे हम ढूर निकालेंगे जंक्शन पर किजिने तो देखा होगा कम एट कम बात प्राइब कर दो बादू कर दो कर दो कर दो कर दो क्या वाशान कोई प्रॉब्लम है यह नो शायद मैं तुम्हारी मदद कर सकता हूं फर्स्ट फॉब्लम और अगर प्रॉब्लम है तो भी आप प्रॉब्लम कर सकते क्या यहें क्या नहीं वक्र कर सकते हमारी पैचानन्यीन मेशान मारे पैचाननी नोग्यान्यास थाउम्ड-द०्राइन ऍ stal возду ह हुआ थेप्रायान आपछा ट्रॉब्लम जब जब भी और नो सर्थ और प्लमुट और अग्स्रमेल आपर आपकोफ एक्सिएंट मैं जानता नहीं था बार नापको नहीं जानता नहीं था नाइस हाउस ये कंपनी का गेस्ट हाउस है सर और मैं यहां पर अकेली ही रहता हूं सर आप आएं तो एक कब कॉफी पी सकते हैं इस समय कॉफी कॉन पिएगा मेभी सम अधर टाइम गुनाइट गुनाइट सर शॉरी फॉर्ड ट्रॉबल और हैपी क्रिस्मस हापी I don't know that's subjective I guess लग्त ऑ्केली गुल मुझाताईट संड़ है शर लाः मेफे ही र Dophla एक की का ओक्टाफ्झम जो की का बत्व और होpes hip- psychiatrist ब़्त हैं वी Give T ЖBE ऐम की का 20 प्रवह ड़्त हैं कर दो सोब गुएाराई है कर दोक्राँ करें कर दो लो फकुच्स भाल का इवा गाल बान ओो अून अर मादarsh टो नहान रफ।ाना नवादो युमिने वाटा ओको बंगर स्मा इल्लैתיक10 लिल्ख तुन अगलेพेंश तूIf अजब बादʃष के अजाँ ए्नाव सी लिए कर दो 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 अध कर दो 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 जो और को दो कर दो चर दो कि दो दो का मईब आपी कर दो धींग कॉल आपनली की उन्हें वड़ मन आपनेम और दो जले का दो दो एने now she won't complain fortunate fame I'm changing the lanes but I'm still the same my mind over matter the quest in my brain let the truth undraft it yeah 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 प्रफड़ कर दो दोहां है मैं जिन्दगी से तंग आ गया हूँ अभी ची कर कोई फाइदा नहीं है जो नुकसान मुझे हुआ मेरा ये हाल उसी की वज़े से है शायद इसे ही विधी कहते है मैं जिन्दगी के डर से या नफरत से नहीं बलकि प्यार से मरना चाहता हूँ मेरा ये ही मानना है कल मेरे सफेद कपड़े वाले शरीर के टुकडे टुकडे हो जाएंगे और मैं दूसरी दुनिया में चला चाहूँगा मेरा सपना पूरा होगा लेकिन दूसरी दुनिया में लेकिन दुनिया में लेकिन दुनिया में अब यहां पर गिरी नगर हाउसिंग का यहां से थोड़ा आगे और्केट विला है क्या और्केट आगे जाकर तीसरा घर अज़ झाल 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 हुआ है बाई साब क्या हुआ यहां यहां का एक लड़का है वीनू उसकी बॉड़ी हिल टॉप के नीचे मिली है उसने सुसाइड किया है मा और उसके रिष्टेदार बॉड़ी लेने रहे हैं सारे लोग बॉड़ी आने का इंतजार कर रहे हैं मा और उसके बॉड़ी आने का इंतजार कर रहे हैं मार बॉड़ी आने की बॉड़ी आने की बॉड़ी आने कीफ बॉड़ी आने की भीवा आने की ताहिए रहे हैं कर दो कर दो कर दो कर दो शान कल रात को मैंने तुम से पूछा था कि कोई प्रॉब्लम है क्या मैं कौन हूँ ये भी बताया था मेरी डेजिनिशन भी बताई थी लेकिन तुमने मझे कुछ नहीं बताया यू डिन्ट एक्सपेक्ट में टो बिलिव अल्द बुल्शिटी टोल भी लास्ट नाइट डिडियो हूआ यू कि शान और वीनू जा रहे थे रास्ते में फिर एक्सिडेंट और इसके बाद हॉस्पिटल से वी नूगायब हो जाता है सारे शहर में हमने कल रात छान बीन की लेकिन वो नहीं मिला और इसके बाद से तुम अफसूस में हो जैसे तुम पहले बार मिले थे आप वैसे नहीं हो और ये घर भी वैसा नहीं है तुमारे साथ था ना जो वीनू वीनू रामचंदरन कल रात को उसन्यात मत्या कर ली मैं एक पुलिस वाला हूँ इसलिए मेरी नजर में ये सब कुछ सही नहीं है बिलकुल भी सही नहीं है तुमारा थोड़ी दिर पहले मुझसे परीचे हुआ शान और तुम बे गुना हो जिसका मुझे विश्वास है और इसलिए Officially और Unofficially मैं तुमारी मदद करना चाहता हूँ मैं तुमसे वापस वह सवाल पूछ रहा हूँ Is that a problem? Yes, sir There is यहां से निकल जाना ही अच्छा होगा मैं और मेरा दोस्त किसी बड़ी प्रॉब्लम में फंसे हुए हैं It's all about money A lot of money उसी वज़े से हम सब लोग बहुत बड़ी मुसीबत में हैं, sir Right now To be frank We all are running We all are running for life, sir We all are running for life, sir मैंनी जरा बोलो तो, कितना है, how much? One crore 75 lakhs What? We all are running for life, sir We all are running for life, sir We all are running for life, sir मैं ली आया आजब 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 ये क्या है? केक लाया है साइकल सिरिल सैम्वेल पिता जेकब बहुत ही बड़े आदमी 10 से 12 साल सौधी में महनत की और पैसा जमा किया 281 खरीद कर एक बहुत बड़ी टी फैक्टरी उन्होंने ओपन की थी वैसे तो फैक्टरी बहुत ही अच्छे से चल रही थी बड़ बाद में पता नहीं क्या हुआ उस टी फैक्टरी को ताला लग गया और बैंक से आई हुई नोटिस की वज़े से ही फिलहाल जेकब की जमीन बची हुई है ये कहीं बाहर काम करता है और अपने घर का खर्चा उठा लेता है विनू विनू रामचंदरन हमारे फ्रेंड्स में अगर कोई नॉर्मन है तो वो यही है और सबसे समझदार भी ये इसकी माँ और एक बैंग SBI बैंग में काम करने वाले रामचंदरन जी का स्कूटर एक्सिडेंट में देहांत होने की वज़े से उनके परिवार को अच्छा प्रोविडेंट फंड मिला उन पैसों से विनू ने इंटरनेट कम डिटी पीसी सेंटर शुरू किया उसी के भरोसे ये परिवार चल रहा है और हमारे लिए हैंग आउट भी है सारे ग्रुप में अगर कोई प्रॉब्लम हो तो आगे खड़ा रहने वला आदमी सारे फैसलों में सही फैसला लेने वला आदमी हमारे ग्रुप का लीडर उसका नाम है एबी और अबनीजर उसकी परवरिश एक कैथलिक और्फनेज में हुई हमारे ग्रुप में बस वही एक बंदा प्रैक्टिकल है सिर्फ अलो अर्जन के फिल्म को मल्याली में रिलीज करने वाला एक डिस्रिबिटर के ओफिस में मैनेजर है अलो अर्जन साल में सिर्फ दो ही फिल्म में रिलीज करवाता है इसलिए वो ज्यादा समय तक फ्री ही रहता है एबी क्या प्लान है सब इसी का सेट अप है, मुझे इसने फोन करके कहा कि घर में किसी की तेवियत खराब है, और मुझे आफिस से जल्दी बुला लिया, अपने मामा को सर्प्राइज देना चाहता है, हैपी वाला बॉद्द्दे मनाने के लिए, कैसे नहीं आता वो लोग आ रहे हैं, अरे वो लोग आ गए, जल्दी आओ, जल्दी आओ, जल्दी आओ, दरसल आज मेरे मामा का 55 जनम दिल है, और उनकी सुप्राइज बॉद्दे पार्टी मनाने के लिए, मैंने अपनी मां से 5000 रुपे उधार लिये हैं, और ये सारी तयारी उसी से हो रही ह अर्दी होना के उनाओ, आर ठीकार आओ, आर आओ, प्रोपी के लिए, और आओ, आओ, जाओ, जाओ, आओ, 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 एदर रहे होग आओ, जाओ, आओ, आओ.. Happy birthday to you, happy birthday to you.. हैपी बड़्डे टू यू मामा मामी हमारा ग्रूप कम्प्लीट करने के लिए एक और कुछ उड़ना पड़ेगा जैसी का जो बहुत ही प्यारी है उसे हम प्यार से जैसी बुलाते हैं वो जब से तीन महिने की थी तब से लेकर बड़ी होने तक ग्रीन मेड और्फनेज में ही उसकी परवरिश हुई है In a lot of ways उसके जैसे सुंदर लड़की मिलना ना मुंकिन है जैसे सुंदर लड़की मिलना ना मुंकिन है सब कुछ तुम बता दिया चलो भाई मैं तो चलता हूँ कल रात को फिर हम आउफिस में मिलेंगे ओके एभी तुम मुझे वहां तक डॉप कर दो ना यार तुरन जा रहे हूं थोड़ी देर और रुको ना अरे नहीं यार बहुत लेट हो गया हूं ठीक है चलता हूँ कल मिलेंगे रात ने ओके हां ठीक है एभी चली यार भाई तु यह सब क्लीन करके नीचे आ तब तक मैं उससे बात करता हूं अब तक तुना राज होगे होगी चल बाई गुट नाइट बाई गुट नाइट जैसी मैं बोल रहा हूं तुम सो गई क्या पीटे यह लोग है और सब कुझे करना पड़ता है अब बास्केट कहां रखा हुआ है यह सब साफ करो सब गंदा पड़ा हुआ है कहां पस गया मैं इसको भी बन नहीं किया संदू थीक वा करें गर्वयर यभ और किरा हुआ है यह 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 शान भी ना फेण ढ़िना सुथास सुद्रे गा नहीं है ऐसको गड़नम यूद को किम भिशर पी वह जल्दी आयार चल बैट चला इस राज्ची के सभी मेडिकल कॉलेज के स्टुडेंट्स सरकार से मांग कर रहे हैं कि उनकी परिक्षाएं जल्द से जल्द संपन कराई जाएं एक रिपोर्ट यह ले वीनु भाईया कॉल आया है कौन है पता नहीं हलो प्रॉब्लम क्या है सर सर बात क्या है बताइए तो सही यह कोई हेल्मेट के लिए पैसे लेने वाली बात नहीं है इसी कंपनी के वज़े से मेरा घर चलता है सर्च वारेंट का है वारेंट के बिना आप कुछ नहीं कर सकते हैं उसके बिना भी तलाशी ले सकते हैं कुछ भी नहीं मिला सर सर वहां कुछ भी नहीं है अभी पता चल जाएगा मेरी कुछ समझ भी नहीं आया विक्टर सर वैसे तो कोई प्रॉब्लम खड़ी करते नहीं है कंपनी का सारा सामान उल्टा-पुल्टा करके रखती है अरे नहीं बुलाया है बाद में अगर कुछ होता है तो हम देख लेंगे कि अलों स्काउट स्विंज अहेड़ बिस पाद इस पाद बिफॉर दे में अपन वाटर क्रॉसिंग कि अधर द्रॉप ओस्टेट काजम डाउन इंट दार्क वाटर और फीदिंग ग्राउंद्ट कि अन्याइब लेघर स्विंगे अपने धने अपने घर से दिविया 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 बेटाएग्व डिव्या डिव्या मा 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 ए ए ए ए ए क희 ए ए कर दौन ए हुआ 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 है पौने दो करोड रुपए कितने डिजिट होते जानते हो एक दो तीन आठ आठ डिजिट्स पौने दो करोड रुपए तुम्हारे हाथ में है जानता हूँ तुम्हारे खुके है इट्स ओल लो मनी ओके अचानक एक दिन सारा कैश चोरी हो जाता है तो तुम क्या करोगे पुलिस को बताओगे पुलिस को बताओगे नो यह नहीं हो सकता है वजह तुम्हारे और पुलिस के बीच कभी अच्छा रिष्टा नहीं रहा माँ अब क्या करोगे तुम पॉने दो करोड रुपे की बड़ी रकम छुपाने के लिए जगह की लिमिट होती है ना सपोज तुम उसे जाकर पकड़ लेते हो फिर क्या करोगे मैं तो मार डालता तूसे छोड़ेगा क्या है तू भी उसे वैसे ही मार डालेगा मार डालेगा ना उसे अरे मेरे भाई उसे मारोगे तो क्या थ्रिल मिलेगा तुम्हें है मैं तो उससे पॉने दो करोड रुपे वापस लेकर क्या करूंगा कि उसकी आखें या कान या फिर उसकी चार-पांच उंगलियां काट डालूंगा क्योंकि मैं चार ली हूँ मेरे एंप्लॉई मिस्टर क्रिस्टी का पॉने दो करोड रुपिया ऐसे ही गयब हो गया है उसे वापस लाने के लिए मुझे भीजा गया है मैं तुम्हें पूरे देर दिन का वक्त देता हूँ यानि 36 घंटे तुम्हारे पास हो तो तुम्हारे हाथ में हो तो तुम मुझे वो पैसे वापस दिल्वा दो नहीं तो तुम्हारे जान की गारंटी मुझसे नहीं मिलने वाली है क्योंकि तुमने क्रिस्टी को धोखा दिया है क्रिस्टफर मोरी आर्टी को क्या कहा पॉने दो करोड रुपया अरे कौन सा पैसा अरे यार कैसा पैसा कितना पैसा ये प्रॉब्लम नहीं है यहाँ प्रॉब्लम ये है कि इसमें चार्ली इन्वाउल्व है चार्ली अरे इसमें वो आदमी कैसी इन्वाउल्व हो सकता है अरे ये वो चाली नहीं है ये बार-बार क्रिस्टफर का नाम ले रहा है मुझे तो लगता है कि क्रिस्टफर कोई छोटी मचली नहीं है अरे मैं क्रिस्टफर के बारे में कुछ नहीं जानता तीन साल पहले की बात है मेरे सीनियर अनवर अब्दुल्ला सर इस आदमी के बारे में कुछ फीचर सब्मिंट किये थे डर से कोई भी एडिशन सपोर्ट नहीं किया और कोई फीचर भाहर नहीं आया जानते हो तीन साल पहले हमने देखा उसे एक अपार्टमेंट में उल्टा टांगा गया था इट वस अ मुझे सच बता कहीं कुछ छुपा तो नहीं रहा है तू अबी मैं सच कह रहा हूँ मुझे पैसे के बारे में नहीं पता इस आदमी के बारे में कुछ नहीं जानता अगर जानता होता तो तुम्हें बताता मेरी माँ और दिव्या डर कर जी रहे हैं मेरी तो कुछ समझ में नहीं आ रहा अरे क्या हुआ यार क्यों तू नहीं जानता यहां क्या हुआ है प्रश्राइब क्या हुआ क्या हुआ साइकल अब तुझे क्या हो गया यार आप सॉरी यार ऐसा होगा मैंने कभी सोचा भी नहीं था वह पैसे तो मैंने ही लिये कौन सा पैसा गुड़ नाइट इस शॉन ना यह नहीं भी फेग देता है हुआ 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 है हुआ है हुआ ह गह ईयकुआ है हम हुआ जल चला गारी चला चला जली बैठ्ट मैं राग को वापस केफे वे दिया था यह बात तुझे पहले हमें बतानी चाहिए थी उस वक्त मुझे और कुछ नहीं सूझा और मैंने पैसे ले लिए तुम लोग तो अच्छी तरह से जानते हो ना कि यार मेरे घर के हालात कैसे हैं बताओ तो तुने तुने वह पैसे कहा रखे मैंने ना वह पैसे टी फैक्टरी में स開खाव है क्या बहाई वह जगे सेफ है श Lock को दाग मैंने वह इंपे रखे पैसे हम चलते हैं अभी चलते हैं जाकर वो पैसे ले लेंगे अगली बार जब वो लोग आएंगे तो उन्हें पैसे दे देंगे अभी कित इतनी रात में रात में सारे टाउन में पुलिस भरी रहे गिया और वो लोग भी होंगे और नाइट पेट्रोलिंग में अगर हमारे पास कैश रही तो हम लोग गए कुछ नहीं होगा वीनु इसकी बात भी सही है हमें जो भी करना है सुबह ही करेंगे अजो अजो बैक कहा रखा था तुम्हें तुम्हें तुझे याद है यहाद है यहाद है यहाँ पर रहे हैं यहीं पर सब्सक्राइब भुम्हें मंः व셨어요 यहाँ मंः हमें तुम्हें चाद भी आद है कर यहाद है यहाँ चरएफ यहाँ पैसे तो इसी में थे यार मैं सच क्या रहा है विनु यार पैसे तो इस बैग में थे तेरी तो मकारी कर रहा है उंसे पैसे कहा है चलवता यह कैसा मजाक है देख तू मेरे परिवार के साथ खेल खेल रहा है उन्हें कुछ हुआ ना यार मेरी मा की कसम पैसे इस बैग में थे यार तो जानता है कि मैं कभी जूट नहीं बोलता हूँ तो फिर पैसा कहा है इसी में थे यार मुझे नहीं पता शेर सुनो इसकी बातें मैंने भी सुनी थी एक सुनसान जगह पर एक आदमी पैसा लेकर आएगा और दूसरा आदमी पैसा लेकर जाएगा ये सब पहली तैय हो चुका था इनके बीच डील हुई थी लेकिन इसके छुपाए हुए कैश कहां है मैं सच क्या रहू यार पैसे इसी में रखे थे मैंने तो फिर कैश गए पैसे वापस हासिल करने के बहुत से रास्ते हैं बैग में चिप या मोबाल फोन होने की वज़े से जीपीएस की मदद से वो आराम से पैसे निकाल कर यहां से ले गया होगा देख अगर आज रात उस बहुत अच्छा है लगता है जैसे तू कुछ जानता ही नहीं पूलिस इसमें कुछ भी नहीं कर पाएगी क्रिस्टाफर के बारे में कुछ पता है तुम्हें सुनो मेरे पहचान वाले का कुटान में एक लॉज है हम सब वहाँ चाहे जितने दिन भी रह सकते हैं और हम वहाँ सेफ रहेंगे विनू चारली तुम्हें किसी भी कीमत पर छोड़ेगा नहीं वो पैसा लेने जरूर आएगा उसने साइकल को भी देखा होगा इसलिए तुम दोनों का साथ में रहना खत्रे से खाली नहीं है तुम मेरे साथ चलो शान तुम वीनू को लेकर जाओ जैसी से मैं बात करता हूँ और हां तुम्हारी मा और बहन को किसी सेफ जगह पहुंचाना होगा हम इसके अलावा हमारे पास कोई भी और रास्ता नहीं है हाँ एभी हाँ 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 हम निकल गए हैं वहां पर सब ठीक है ना हाँ ठीक है हम लोग पहुंची रहे हैं चलो ओके मेरे कुछ समझ बह ringing आ रहा है हम यहां से दूसरी जगा पर जाएंगे तो प्राब्लम सौल हो जाएगी अगर हम यहां से दूर रहेंगे तो भी कितने दिनों के लिए रहेंगे कितने भी दूर रहे पर हमें इतने पैसे कहां से मिलेंगे हाँ मा आप निकल गई नहीं हम अभी रास्ते में हैं हाँ अभी फोन मत करना रेंज नहीं मिलेगा हम ओके ठीके मा बाद मैं फोन करता हूँ करता हूँ निकल մां, चुर बसा को डूँए! झाँ प्रण विदो भाग जल्दे भाग जल्दे भाग जाजे झायो मुझा जाए जाए उस दिन हम लोग किसमत से बच गए थे सर वीणू और मेरे अलग होने के बाद उसके साथ क्या हुआ उन्होंने उसके साथ क्या किया मैं नहीं जानता हूँ सर और इतने दिनों बाद मैं वीणू से कल रात ही मिला था रलाक्शन रलाक्शन रलाक्स चाह रलाक्शन रलाक्स कूह लोग है कि अगल को दॉट कर दो करें दो कि अगल शिस्टर गीवाद्ट मानिंग मैं का हेड्स से मिलना चाहता हूं हूं फादर युपी निया के हैड्स है एक महीने से उन्हें कोई health problem है, इसलिए उनका treatment चल रहा है, फिलहाल यहां की in charge sister Veronica है, वो वहाँ जो first room दिख रहा है, वो नहीं का है Thank you Praise the Lord Praise the Lord, बैठिये Thanks बताईए मेरा नाम डेविड है, उनिवर्सिय कॉलेज मैं physics department मैं प्रोफेसर हूँ, मैं यहाँ अपने पुराने स्टुडेंट से मिलने आया हूँ, Abby, Ebenezer Abby, वो तो यहाँ नहीं है नहीं मतलब, has he gone out? मैं उसके लिए वेट करता हूँ नो सर, वो दो दिन पहले यहाँ से चला गया, यहाँ की एक लड़की, जैसी, उसके साथ उसने शादी कर ली, रेजिस्टर मारच हुई थी उनकी जैसी, Abby के साथ शादी किसने? I know सर, हमें भी विश्वास नहीं हो रहा था उन दोनों के बीच ऐसा कोई रिष्टा था, हमें यकीन ही नहीं हो रहा काम पर जा रहा हूँ क्या कर गया था चार दिन पहले ही यहाँ आया था, और दोनों ही बहुत टेंशन में लग रहे थे आमें तो कुछ भी समझ नहीं आया पिछले कुछ तिनों से दोनों ही कुछ अजीब तरह से बिहेव कर रहे थे एक दिन आप भी मेरे पास आया और कहा कि जैसी मुझे बहुत पसंद है मैं उससे शादी करना चाहता हूँ फिर उन दोनोंने सारी फर्मालेटीज बूरी की और यहां से चले गए कहा कि हम एक नई जिन्दगी शुरू करने जा रहे हैं आप हमारे अच्छे भविशे के लिए प्रार्थना कीजिएगा आपको भी उसकी बात पर शौक लगा था सच कहूं तो मुझे तो इस बात पर यकीन ही नहीं हुआ पर जाने से पहले जैसी ने किसी से फोन पर बात की थी नहीं नहीं जानते लेकिन इसे इतना बड़ा इश्यू मत बनाना प्लीज यहां से निकलते वक्त रोना नहीं यह सही नहीं होगा मैं तुम्हारे साथ हूँ न ओके मैं तुम्हारे साथ हूँ तो क्या आप मुझे बता सकती हैं कि वो कहां गए होंगे नहीं क्योंकि उन्हें भी नहीं बता था कि वो दोनों यहां से कहां जाने वाले हैं अब यहां कॉलेज में पुरान इस्टुरेंट्स को मिलना भी था इसलिए आया था अईवे चलता हूँ सिस्टर ठीक है May God bless you my son Thank you झाल झाल थांक यूजू को अच्छे से जानता हूं मुझे विश्वास से नहीं हो रहा है कि उसने ऐसा किया उनके बीच में वैसे कोई प्रॉब्लम नहीं थी लड़की का नाम जैसे जैसे उस दिन जब उसने फोन किया था मैंने ही उठाया था हलो वीनू तुम्हार लिए फोन है हाँ आया हलो हाँ मैं तो अभी आया हूँ तुम क्यों वापस बुला रही हो जैसी तुम वापस टेंशन में मत आ जाओ हाँ तुम वेकेट करके उसके साथ आ जाना ठीक है मैं वहां पहुंच जाओंगा एक बात बताईए जैसी उस दिन यहां आई थे क्या नहीं ओ अच्छा माजी मैं चलता हूँ मा के जिन्दा रहते हुए बेटी की मौत यह जो भी हुआ बहुत ही गलत हुआ मा जी आपको मौत पर विश्वास है क्या अगर होता तो उससे मौत के मूझ से बचा सकती थी उसे मरे हुए दो दिन हुए हैं आप उसे नहीं भूल सकती सही है क्रिस्मस के रात को एबी और जेसी का और्फनेश से निकलना वो लोग वीनू से मिलेंगे ये सस्टर वेरोने का नहीं जानती है और उसी रात शान और वीनू का बाइक पर जाते समय अक्सिडेंट और हॉस्पिटल से वीनू गाइब होता है और अगें दे सीम नाइट वो आत्मात्या कर लेता है और हॉस्पिटल से वीनू कर लेता है और हॉस्पिटल से वीनू कर लेता है साइमन साइमन मेरी पाकिंग स्पेस कहा है किसी और को क्यों पाक करने देते हो सारी मैडम रात में बहुत भीड थी इसलिए मैनेज नहीं कर पाया मैंनेज नहीं कर पाया आज के बाद मैं कोई एक्स्क्यूज नहीं सुनूंगी अगर काम नहीं कर सकते तो यह नौक्री छोड़ दो ना तुम्हें चार पैसे मिल जाएंगे यह कर रखा था पर लगता है तुम्हें काम देखर मैंने गलती कर दी जब देखो सौरी कहते रहते हो अभी क्या भी गाड़ी यहां से अट पाओ वरना कल से काम पर मताना ठीक है मैंडम करवाता हूं मैं अभी क्लियर करवा देता हूं पार्किंग हो जाएगी आप चिंदा मु कि अगर आपने गाड़ी पार करने नहीं दे होती तो मुझे नवकरी से निकाल देती आप ही की वज़े से सर आज मैं बच गया एक सुप्रेटेंटेंट के लिए एक स्पेस फ्री देना चाहिए न सर मैंने उनके लिए एक नहीं बलकि दो दो पार्किंग प्लेस मैनेज किया था लेकिन एमरजंसी में गाड़ी आती रहती है तो ऐसे मैं मैं क्या कर सकता हूं सर इंसानियत में दूसरे को पार्किंग देनी पड़ती है साइमन भाई जी फिर भी आपने मेरी मदद की अब आपके लिए मैं क्या कर सकता हूं मुझे जरूर बताइए ऐसा कोई बड़ा काम नहीं है इस फोटो में देखने वाला आदमी इसे मैं पूरे शहर में ढूंड रहा हूं इस लड़के को आपने अपने हॉस्पिटल में देखा है क्या जरा नहीं तक है आपको रिसर्प्शन में जाके पूछना होगा यह बताइए इस लड़के के साथ इन में से कोई आया था इन में से इन में से मैं किसी को नहीं जानता कि ठीक है बाइए एक्सक्यूज में मेरे एक दोस्त यहां अड्मिटर में से मिले आया हूं नाम वीनू रामचंद्रन कब अड्मेंट किया था एक एक हफते पहले ओक्या कि सॉर्य यहां इस नाम का कोई पेशेंट नहीं है अच्छा अब उसने यहां रेजिस्टेशन करवाया होगा और प्र कैसे भी डॉक्टर से कंसल्ट किया होगा नो सर्व एंट्री किये बिना कोई भी डॉक्टर से नहीं मिल सकता आज सी क्या हुआ सर कुछ नहीं कुछ नहीं हुआ भाई सर आपने लेबरेटरी कॉम्पलेक्स में पूछा था वहां इंक्वाईरी रेजिस्टर में नाम आने का कोई चांस नहीं है उसके लिए अलग रेजिस्टर है वो सामने दिख रहा है वही है हाई येस एंक्वाईरी पे गया तो यहां आने के लिए बोला वीनू रामचंद्र नाम का कोई आदमी अपना टेस्ट करवाने के लिए यहां पर आया था क्या बता सकती है सोरी सर हॉस्पिटल की पॉलेसी के हिसाब से लाब टेस्ट डीटेल्स देने के लिए डॉक्टर का कॉंफिरमेशन लेटर ज़रूरी होता है मुझे टेस्ट की डीटेल्स नहीं चाहिए वो आदमी यहां आया था कि बस यह पता करना है वेनु रामचंद्रन नाई सर्म इस नाम का कोई भी पेशन्ट नहीं है ओ ओके अब यह यही का नंबर है क्या हाँ यह नंबर तो यही का है आप जिसके बार में पूछ रहे हैं वो यही है क्या हाँ यही है वो यह आदमी एक बार यहां आया था ब्लड ग्रुप टेस्ट करवाने टेस्ट की डीटेल बाहर नहीं बता सकते यह हॉस्पिटल की पॉलिसी है लेकिन आपने बता दिया कैसे हाँ ऐसा ही है सर्व मैं बता रही हूँ क्योंकि इस आदमी ने टेस्ट करवाया है नहीं था इसलिए यह ओफिशल नहीं हुआ न क्या उस आदमी ने अपना ब्लड ट होगा तभी टेस्ट करवाएंगे ना वह ब्लड साम्पल लेकर आया था ब्लड जब न जाये इसलिए उसने उसमें आंटी कोयागलिंट मिलाया था इसलिए हम उस ब्लड को यहां टेस्ट नहीं कर पाए से अच्छा कि बाहर से को इसके साथ आया था क्या नहीं सर राइट है अरे सर मैंने अपने हाथ से खाना बनाया आप मेरे साथ अगर खाएंगे तो मुझे बहुत अच्छा लगीगा नहीं साइमन भाई काम बहुत बाकी है यह बताईए यहां एक लेबरेटरी और कहां पर है यह लोकल सेटप है सब भी होस्पिटल्स में होता है वैसा यहां भी अरे मैं नहीं आ सकती मेरे पास टाइम ही नहीं है क्या रोमांस करोगे क्या बात है आज बड़े रोमांटिक हो रहे हो हूं सेच में एक मिल्ट है मैं तुमें कॉल करती हूं ओके डेविड अब्राहिम आएपियस क्राइम ब्रांच स्पेशल इन्वेस्टिकेशन डिविजिन सगाउं यह एक एलीगल जगह है क्योंकि हॉस्पिटल और लाइब में जो नहीं कर पाते हूं यहां पर करते हैं यह मैं अच्छे तरह से जानता हूं यहां टेस्स होते हैं लेकिन मैं उसके बारे में पूछताश करने के लिए नहीं आया हूं डर गई क्या एक ओन गोइंग इन्विस्टिकेशन के चक्कर में मैं यहां आया हूं हमारे एक सस्पेक्ट थोड़ दिन पहले अपना ब्लड टेस्स करवाने के लिए हाँ आओगा उस पर हमें शक है यह है वो इससे आपने कहीं देखा है क्या हूं यह सर कि पिछले हफ़ते कुछ समय के लिए आया था कुछ समय आया था मतलब क्या हूँआ शायद चार या पांच बार यह कई लोगों के ब्लड सेंपल्स लाय आया था टेस्स करवाने के लिए सर वो टेस्स मैं देख सकता हूं क्या नो प्रॉब्लम सर मैं भी लेखर आती हूं कि यह लीजिए सर कि इस फाइल के कॉपी आप मुझी दे सके हैं सर अब यहीं रख लीजिए ना मेरे पास इसकी दूसरी कॉपी है अहां थांक यू हम यह मेरा नंबर है मैस्ट कॉल दिया तो भी चलेगा वीनू के काम को ध्यान से देखें तो हमें ऐसा लगता है कि उसे पैसों की सक्स जरुद होगी और आगे देखें तो उसकी ATM कार्ड के टांजक्शन डीटेल्स हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टन्ट लीड है हम यह ATM कार्ड के डीटेल निकाल पाना दरहसल बहुत मुश्किल है खेर मैं उसे अपने तरीके से देखता हूँ मैं बताता हूँ वो क्या है वीनू इस शहर में पिछले अफ़ते रहा और उस दौरान वो छह बार ब्लड टेस्ट करवाने के लिए गया और इसके लिए उसने नमबर टू वाला लेबरेटरी ढूंडा पूरे अठाई सेम्पल्स इस तरह साधारन ब्लड ग्रूप रिपेट होने से वो बार बार लेबरेटरी गया था उसने जो ब्लड सेम्पल्स कलेक्ट किये थे उनको ग्रूप आइडेंटिफिकेशन टेस्ट के लिए चुना एट लास्ट उस क्रिसमस के दिन ही वीनू उस लेबरेटरी में गया था कंटिन्यू साथमा दिन और जानते हैं उसके पास एक बहुत ही रेर ब्लड ग्रूप था O-negative जो उसका ही ब्लड ग्रूप है उसके बाद वीनूस लेब में गया नहीं और उसे जाने का मौका भी नहीं मिला क्योंकि उसी रात को उसने आत्महत्या कर ली मुझे यकीन है कि इसका खुद का जो बलड ग्रूप है उसका सेंपल मिल गया लेकिन इसके आगे कुछ अजीब हुआ साथ में दिन वो जनरल हॉस्पिटल की मौर्चरी में पड़ा था छे दिन खून के लिए वही शक्स भटकता पे राता लेकिन साथ में दिन दे सेवन्थ दे हाँ आने दो आने दो आने दो आने दो राइट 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 नमस्ते सार मौर्चरी कहा है सामने क्या यह अदमी कम से कम चार बार अंदर आया हो गया यह बताओ इससे अंदर क्यों जाने दिये तुमने वो सर इसका कोई दोस्त में सिंग है वो हर रात उसकी बॉड़ी ढूंटा हुआ यहां आता है और और मैंने उसे मना कर दिया फिर क्या हुआ इस आदमी ने तुम्हें कुछ दिया क्या खेर जाने दो यह बताओ कि यह आदमी तुमसे कोई बॉड़ी लेकर गया था क्या नहीं नहीं सर तुमारा चेहरा तो बता रहा है अच्छा है सच बताओ दो दिन पहले वीनु रामचंद्र नाम का यह आदमी यहां था और उसे दिन यहां से एक बॉड़ी गायव होगी थी जिसका ब्लड गृप था ओर नेगेटिव और इसके ठीक 24 गंटों के बाद एक हुआ चाप खड़े होगर सुन रहे हो अभी तुम कुछ नहीं जानती क्या बताओ कुछ नहीं जानती क्या पीटर की थ्टाऊर मैं कुछ नहीं जानता मेरा दिन का ड्यूटी है सर 24 वैसे उस रात मैं सब कि घल और सर वो एम्बुलेंस नहीं था लेकिन उसका चेहरा मुझे अच्छी तरह से याद है सर वीनु की एटियम ट्रांजेक्शन डीटियल्स बताता हूं डिसमबर 20 से डिसमबर 24 तक उसने हर रोज 40,000 रुपे विड्रॉ किये डिसमबर 25 को उसने 11,500 विड्रॉ किये अभी उसके अकाउंट का बैलेंस है सिर्फ 130 रुपे ओके नहीं मैं नहीं जानता डॉक्टर आप ही ने बॉड़ी का पोस्ट माटम किया था न ये तो आप जानते हैं न वो सिउसाइट केस था अभी याद आया वो बॉड़ी पूरी तरह से गल चुकी थी उसकी बॉड़ी में पूरे पार्ट्स थे ये भी कहना मुश्कित है डॉक् कुछ नहीं जानते हैं उसकी बॉड़ी गली हुई थी और आपने उसका चेहरा नहीं देखा जरा इसे गौर से दिखिए इसे आपने जिन्दा ही देखा है और यहीं नहीं कि आपने इसे जिन्दा देखा है बलकि गली हुई बॉड़ी वीनू की है वो के लिए आपको मिली है ऐसा आपने बताया आपने बताया कि टैटू ही उसका इडेंटिफिकेशन मार्क्स हैं और जाइन बोन्स भी है साथ में तुभी प्रसाइस वो हाथ से बने हुए टैटू वो इमिटेशन टैटू हैं आपके हास्पिटल से गायब हुई एक बॉड़ी पोस्ट मार्टम की हुई एक बॉड़ी उसे फिर से पोस्ट मार्टम करके एक ही ब्लट ग्रूप और बॉड़ी में रहने वाले टैटू के अधार पर आपने उसका कन्फरमेशन सेटिफिकेट दे दिया उसके लिए आपको कितना पैसा मिला आर यू मैट ठीक है बाकि मैं जानता हूं एक दिन पहले वीनू आपसे मिलने आया था क्या वाच्मेन इस बात का गवा है और एक बात कि जिस दिन वीनू मरा उस दिन उसने अपने एटीम कार्ड का इस्तेमाल किया और जो मैक्सिमम लिमिट है चालिस हजार उसके हिसाब से उसने पांच बार पैसा निका सवाल पूछना है लेकिन इतने सालों के experience के बाद में बता सकता हूं और मुझे अपने profession पे पूरी तरह से confidence है मैं किसी संशे में नहीं रहता है mister समझ गया पोस्ट मार्टम का डॉक्टर होने के नाते बेरे अब तक यही काम किया और ऐसे cases मेरे सामने आते ही रहते है mister मैं य है and no it's not a imitation और हां मात के death statement में हर बात गलत नहीं होती और हां आप कभी भी post-mार्टम कर सकते हैं सिर्फ यही बात नहीं है उस statement में आप कोई भी बात बदल नहीं सकते क्योंकि वह statement पुरी तरह से observation में लिखा जाता है try your luck man लेकिन एक बात मैं पक्का कहूँगा जो मरा है वो यही आत्मी है कोई दूसरा हो ही नहीं सकता आपका जो ego है वो मेरी बात नहीं सुनेगा but you are completely mistaken आप यहां हार सकते हैं ठीक है doctor as you said I might be mistaken लेकिन मुझे इससे कोई problem नहीं आई तो यह post-mantum वापस होगा तब मैं फिर मिनूगा उस दिन मैं आप से सवाल पूछूँँगा यह बात आप अच्छे से ध्यान में रख लीजे उस दिन यह बात नहीं होगी करनन, नैपोलियन, भगत सिंग, यह तीनों के तीनों ही हीरोज हैं यह सीधा आरेनी, don't you? पता है नहीं कि यह तीनों के तीनों हार गये लेकिन मैं हार गया हूँ यह मत समझेगा, मैं खेलता हूँ तो सिर्फ और सिर्फ जीतने के लिए I always play to win मैं रात को ग्यारव जाओंगा, एक डेट बोड़ी तयार अखना ए यह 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 ब्राव बोड़ी और आरेसा हार ही यह यह गपना यह यह मत जीनिस सीछी ब्राव लेकिन सर उसी रात तीन बजे के बाद जो ले गए उस बॉड़ी की जरुवत नहीं है वापस लाया हूँ वो मेरा काम नहीं है ले लो जो पैसे दिया है वो वापस नहीं लूँगा आधी रात को अके तन फिर रहा है नहीं रहा है मैं पृत घ्ड़ी के लो भाद करेचे उसलोग से इलाद करेचे भी है करेचे वाद एह है प्रवस्ट्स्टम्स पूस्ट सब्सक्राइब दें आपिन अश्चτο कर रे पावीशेद्ट रहे निस्टर शेया हुए कोई प्रॉबल का अच्छोर्ट आयाएं विक्टर नॉर्टस्याएं तुमसे कुछ पुशताच करनी है क्या है सब्सक्राइब आए मिठट हो शान उस दिन तुमने मुझे जो कहानी बताई थी उसका अगला हिसा जाननी के लिए मैंने बहुत सारे रास्ते धूंडे लेकिन मुझे अभी भी यह जानना है कि उस कहानी में तोहारा रोल क्या है वो ही जानने के लिए तुम्हें यहाँ पर लाना पड़ा और कोई रास्ता नहीं है I hope you understand तुम्हें डरने की कोई जरूरत नहीं है शान तुम सच बताओगे और इसलिए मैं तुम्हें पसंद करता हूँ शान वीनू की मौत वो मुझे और केवल मुझे परेशान करने वाली प्रॉबलम है वीनू और तुम अलग होने के बाद उस क्रिस्मस की रात को तुम दोनों एक साथ एक बाइक पर मेरी जीब से टकराने तक साथ में थे अब आगे बताओ बताता हूँ सर आपके सारे सवालों का जवाब दूँगा मैं बट आए नीड यूर हेल्प आए कंट टेक इट एनीमोर जब एक्सिडेंट हुआ उस रात मैंने खुद को बचाने के लिए आगे पीछे कौन है इस बात का ध्यान नहीं दिया वेडू कहां गया समझ में नहीं आ रहा था मैं कुछ भी सोच नहीं पाया सर मैं पूरी तरह से हार गया था उसके पिछले दिन मैं शहर के एक लॉज में गया था वो लोग कहां गया मैं उन्हें धोन नहीं पाया सर और उसके बाद मैंने ग्रीन मेड आफ़निज और साइकल के घर में भी फोन किया सर वो लोग कहां चले गये थे उनके साथ क्या हुआ मुझे कुछ भी नहीं पता चला सर फिर मैं वापस आ गया और उन्हें फोन किया तो उनका फोन स्वीच उफ आ रहा था थोड़ी दिर बात किया तो वापस स्वीच उफ आ रहा था बट उस क्रिस्मस की रात में पहरा सिटी मॉल दो स्टिप्स थैंक्स कहां गायब होगया था इतने दिनों तक बोल कहां चला गया था तुप कि बोलना और अपने बागी सारे फ्रेंड्स कहां पर है भाई बताता हूं रुख जड़ा कि अग्यों कि कौन है वो मैं बताता हूं कि बता कौन है वो बोला ना बताता हूं चला अभी हम लोग कहां पर जा रहे हैं और एबी और साइकल कहां है अरे शान थोड़ा रुख जा मैं सब बताता हूं हमारे सारा प्रॉब्लम सॉल्फ हो जाएगा टेंशन मतले आराम से चला शान अभी तुम्हारे सामने मेरे बहुत सारे सवालों के जवाब बाकी हैं लेकिन अभी तुम्हें जरुवरत है प्रोटेक्शन के शरक्षा के शान ये है शान, तुम ने कहा चारली येस, येस सरु तुम मुझे दो दिन की महलत दो, 48 आर्स का टाइम, फिर तुमारी सारी की सारी प्राब्लम्स सॉल हो जाएंगी, यू कें ट्रस्ट में, यू कें ट्रस्ट में, इसे आप यहां क्यों लेकर आ गए, ये तो कुछ बता ही नहीं रहा है, विक्टर, इन चारों में से एक, वो आदमी है जो, वीनू के प्लान्ट के बारे में, सब कुछ अच्छी तरह से जानता है, जो मौत के दिन, बॉडि को मौर्चरिस से लाया था, वो यह हो सकता है, वो कोई भी हो सकता है, और उसने ही, अंधेरी रात में, एक हेडलाइट वाली वेन चलाई थी, इन चारों में से ही कोई एक हो सकता है, ऐसा हम पक्का कैसे बोल सकते हैं, इन चारों के अलावा, कोई पांचवा भी हो सकता है, जिसे हम नहीं जानते हैं। जीप के आगे जा रहे थे, और ठीक उसी समय, उसी वक्त पर, मेरी जीप के पिछे एक वैन थी। पीनू मरा है, उसी रात को ठीक साने 11 बजे हैं। जाहिर है के मौर्चरी भी गया होगा, लेकिन मौर्चरी के वाच्छपन ने कहा, कि जो बॉड़ी लेकर गया था, वो ही बॉड़ी वापस लेकर आया, यही कहा उसने, और एक बात और, मौर्चरी से बॉड़ी कलट करने का टाइम, रात को साड़े दस बजे लेकिन उस वक्त तो अभी और्फनिस से निकला ये पॉसिबल नहीं है नव लेट्स मूओ आंटो जेसी ऐसे सिनारियो में ऐसा क्राइम करने के चांसेज बहुत ही कम है विगोश शी हैस नो मोटिफ वीनू की मौत से उसे कोई भी फायदा नहीं है नो वो क्या है कि हम न जान पाए और शान भी न जान पाए ऐसा कोई मोटिफ जरूर हो सकता है इस इस सर्टनली पॉसिबल पॉसिबल बट नॉट प्रॉबेबल वाई ओर्फनिस से निकलते वक्त एवी के पास जेसी रही इसका मतलब एवी को इस काम के लिए कोई अपॉर्चनेटी नहीं मिल सकती और आज तक हमने ऐसा कोई भी मोटिफ नहीं सुना है दचान ससाथू स्लिम तो इस खेल में जेसी का क्या रोल हो सकता है साइकल सरिल सेंबल शुरू से लेकर अब तक उसे ही पैसो की जरुवत थी इसलिए उसने वीनों से उठाय था उसके इंटरेनेट के जरीए और एक बात और है कि जो कुछ भी हुआ वो उसने अपने फ्रेंड्स को बिलकुल भी नहीं बताया सब कुछ चुपाया उनसे और डेस्परेशन ऐसे वक्त पे इंसान के माइन को क्राइम की तरफ ले जाता है हलो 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 विक्रम क्या हो नहीं मैं पुली स्टेशन में नहीं मैं वहां पहुंचता हूं इस केस में मैं तीन साल के लिए अंदर था सर इसे तुम्हें देखते ही समझ गया था ये जाली नोट है सर ये सारा काम करने वाले क्रिस्टी के आदमी है इसलिए मैंने आपको तुरंत यहां पर बुलाया साधारन तरीके से इसे पहचानना मुश्किल है वहाँ जाने के लिए बस की टिकट ली आज राट आठ बजे की बैंगलूरू के लिए बस है सा टिकट वाले का नाम सिरिल सैम्वल है भाया कितने पैसे हुए कितने पैसे हुए भी है सारुप्य है सारुप्य है सेरियल सैम्वल तुम्हारे फ्रेंड्स का है हुँँआ हुँआ हुआ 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 विनु क्या हुआ यार शान कहा है यार शान मेरे पीछे था मैं वहां से भाग कर कैसे कैसे करके अपनी चान पचा कर आया हूं लेकिन वह आये कहां शान कहां है यह मैं नहीं जानता मैंने पहले ही कहा था कि यह काम हमारे वसका नहीं है अगर हम उसके हाथ में फस गया ना तो हमारी जिन्दगी की ऐसी कि तैसी हो जाएगी हालो हाँ बता है यह आंटी अब क्या करें यार वो लोग घर का सारा सामान उठा ले गए लेकिन वो लोग हमारे घर पर क्यों गया यार देख लेना वो लोग कल हमें कहीं न कहीं से ढूड़ी निकालेंगे इससे चुदम खुद को ही मार ले यार साइकल पैसा तू नहीं लिया था यह चाली नहीं जानता है अगर तू हमसे दूर रहेगा तो तेरी प्रब्लम सॉल हो जाएगी लेकिन वीनू उनकी नजरों में तो पैसों का नुक्सान हुआ है तुम्हारी शॉप में इसलिए चाली की नजरों में तुमने ही पैसे लिए हैं और वापसी के लिए कैश हमारे पास है नहीं करोनों रूपेओं की बात है वो लोग तुम्हें ढोड़ते हुए यहां तक जरूर आएंगे और हमें छोड़ेंगे नहीं अब जैसा साइकल कह रहा है अगर तुम ना रहो तो मैं नहीं रहूं तो प्रॉब्लम सॉल्फ हो जाएगी क्या हम हो जाएगी इस प्रॉब्लम से बचने का हमारे पास सिर्फ यही एक रास्ता है जो हमें करना ही पड़ेगा हम सब को इस राज को अपने बीच ही रखना होगा आम तोर पर मेडिकल कॉलेज के मौर्चुरी में जो डेट बॉडिस पड़ी होती है उन्हें या तो एकेडमिक पॉपस के लिए दे दिया चाता है या फिर सरकारी खर्चे से दासंसकार कर देते हैं हमारा खेल यहीं से शुरू होगा सबसे पहले हमें एक डेट बॉडि चाहिए सेम तुम्हारी ब्लड ग्रूप की हमें वहाँ पर उस बॉडि का पोस्ट मॉटम कराना होगा पोस्ट मॉटम की हुई बॉडि ठीक तुम्हारी बॉडि से मिलते जुलती होनी चाहिए उसका री पोस्ट मॉटम होगा आइडेंटिटी चेक होगी और हमारा काम इस तरह से बन जाएगा सुनो मरने के 48 घंटे के अंदर शरीर के बहुत से हिस्सों में बलड नहीं जमता है तो तब तक हमें बलड कलेट करना पड़ेगा और ग्रूप आइडेंटिफिकेशन टेस्ट हुआ तो ड्राइ बलड हो सकता है और अगर एंटिक्यूरन देते हैं तो इस बात को कोई नहीं पकर पाएगा मेरी बात अब को माननी पड़ेगी मा इसके अलावा और कोई रास्ता नहीं है लेकिन जैसी ने मना कर दिया लेकिन मैंने उसे समझाया कि यही एक रास्ता है और आखिर में वो मान गई करने वाले डॉक्टर के साथ दो तीन लोग गई और होंगे रिपोर्ट के रजिस्टर में एक ही आदमी साइन करेगा रिपोर्ट बनाने वाले यही लोग है और यही हमारे काम आएंगे अपर बनाने वाले यही लोग है और है जाएंगे झाल झाल हमने ये बात शान से छुपाई क्यूंकि वो नहीं मानता हम सब ये जानते थे सब कुछ सही चल रहा था लेकिन उस क्रिस्मस की रात को हमें जो बाड़ी चाहिए थी वो हमें मिल गई मैं शहर आया और शान से मिला सुनो अभी मैं अभी जाकर बाड़ी कलेक करता हूँ मैं और साइकल हिल टॉप जाएंगे हाँ तुम जैसी को लेकर वहाँ जाना हाँ ठीक है इतने दिनों तक कहा था तू बोलना शान और हमारे बागी दोस्त कहा है शान मैं सब बताता हूँ सुन साइकल अरे शान तू तू टेंशन मतले मैं उसे सब बता दूँगा तू हमारे बाइक के पीछे आना ओके ओके मैं बताता हूँ तू बाइक तो स्टार्ट कर अउसरात हम पहली बार मिले थे शान के साथ बाइक में जाते वक्त साइकल पीछे से आ रहा था ये शान नहीं जानता था शान को मैं कैसे समझाओं ये सोचते वक्त आपकी गाड़ी से हमारा एक्सिदेंट चलो हॉस्पिटल चलेंगे मैं ट्रॉप कर दूँगा उसकी कोई जर्वात नहीं है अरे अरे बिनू तेरे सर पर तो चोट लगी है हॉस्पिटल चलना अच्छा रहेगा और रास्ते में कोई गराज मिले तो अपने पाइक मोहीं पर ठीक कर वा लेंगे यहां पास में एक हॉस्पिटल है मेरी गाड़ी में जाएंगे I'll drop you क्लीनिक में किसी को भी ना बता कर मैं साइकल को मिलने हिल्टॉप के नीचे गया था कहा थे यार अभी तक तुम क्या हूँ वीनू यह चोट कैसे लगी सब बताता हूँ अभी चलो अभावाव जाएंगे अभाव जाएंगे सब्सक्राइब तो हाँ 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 कर दिया तो एबी वो कहा है उसे क्या हुआ मैं जानता हूं लेकिन कैसे हुआ यही मेरा सवाल है हिल टॉप में जो बाते हुई थी उन सब को जानने के लिए ही मेरा सिर्फ पूरी तरह से घूम रहा है So tell me what really happened बीनू तुमारे इस माहन से पुलीस के उनन में जो बात चल रही है वो साबित हो जाएगी यो किल दें आभी को तुमने मारा सही है जो किल देंगे जो किल रहा है मैं बदाती हूँ क्या हुआ था सब कुछ बदाती हूँ हुआ हुआ सुन आभी मुझे मुझे बहुत डर लग रहा है यार लगता है तू पागल है तू ने आत्महत्या की है और ये सब कुछ तेरी अपनी प्लैनिंग है ये सिर्फ क्रिस्टाफर को विश्वास दिलाने के लिए नहीं बलकि पूरी दुनिया को बताने के लिए है कल को यहां नीचे गहरी खाई से मिलने वाली बॉडी वो तुम्हारी अपनी बॉडी होगी जिसे तुम्हारी मा भी मानेगी अभी मैंने तुम्हें नीचे गिराया तो इसे सब आत्महत्या मानेंगे और शायद तुम्हारी नियती में यही लिखा है तुम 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 ये क्या बोल रहे हो अभी जैसी शायद तुम्हें पता नहीं कि मेरी बच्पन की दोस्त रही है जैसी लेकिन अभी तुम उसे अपनी जिन्दगी के रास्ते में ले आये हो कभी मैं उसके दिल में बसता था लेकिन इस वक्त तुम उसके दिल में बस गये हो क्या? सच कह रहा हूँ और ये सब कुछ मुझसे बरदाश्ट नहीं हो रहा मैं उसे भूल नहीं सकता और अगर तुम ही नहीं रहे तो जैसी का मेरी होगी आज के दिन का मैंने इंतजार किया क्योंकि मेरे पास कोई रास्ता नहीं था तुम्हें मरना होगा विनू तुम्हें भूल कर ही जैसी का मेरी होगी आज मेरे पास और कोई रास्ता नहीं साइकल हाँ उन लोगों को गए बहुत देर हो गई है अब तक तुने वापसा जाना चाहिए था विनू मैंने ही तुम्हारी इंटरनेट कैफे में पैसा रखा था और मैंने ही तुम्हें पुलिस में पकड़वाया था लेकिन साइकल ने मेरे प्लैन को विगार दिया था उस वक्त जब पुलिस ने वहाँ पर रेट डाली थी फैक्टरी में मैंने ही वापस से पैसे बदल दिये थे लेकिन उस वक्त जब तुम चाहली के हाथों से बच कर कुछ टॉन लॉज में मेरे सामने खड़े थे उस वक्त मैं बहुत ही ज़्यादा खपरा गया और फिर मौत का सारा नाटक तुम से मैंने ही करवाया बहुत ही सोच समझ कर मैंने इस प्लैन को बनाया वीनू इससे तुम्हें बचाने के लिए नहीं बल्कि अपने रास्ते के काटे को हमेशा हमेशा के लिए हटाने के लिए अबी कि कि अंदे बल्किछा के लिए कि अंदेगा बल्कि जे प्लिए वbeको इक आरे अब जो और रहा जए? तुम ये कैसी बात कर रहा हूँ? चलो, मारो मुझे, मार! तुमने क्या कहा, मैं एक पागल हूँ? हाँ, मैं हूँ एक पागल, मैंने तुम पर विश्वास किया, हम सब ने किया हमने ये जो काम किया, ये सब की भलाई के लिए किया है जैसी की, साइकल की, शाहन की, यहां तक की तुमारे लिए भी तुमने, तुमने मेरी माँ और बहन को भी धोका दिया है अबी कैसे, कैसे तुम्हारा मन किया ये करने का तुमने हम सब को धोका दिया है सुन वीनू, एभी, ये हमारी प्रॉब्लम नहीं है यार एभी से भूल जा यार जैसी, जाने दे यार अब, वैसे भी यहां सिर्फ हम ही लोग तो है जाने दे, एभी, जाने दे यार एभी, मेरी बाल समझना नहीं तुम्हीं माफी नहीं मिल सकती तुमने इतना सब कुछ किया, हमें धोका भी दिया, इनों को मारने के लिए ये हमनों कभी नहीं भूल पाएंगे, कभी नहीं नहीं जेसी, मुझे माफी चाहिए भी नहीं ऐसा कुछ हो जाएगा, इसके बारे में तुमने कभी सोचा ही नहीं था वीनों, वो सारे पैसे उस गाड़ी में हैं, वो पैसे मुझे नहीं चाहिए अगर वो पैसे तुझे मिल जाएं तो तेरी प्रोब्लम सॉल हो जाएगी लेकिन इंटरनेट कैफे में मैंने बैग रखा था, तब से मेरी प्रोब्लम शुरू हो गई बीनों मैंने उन पैसो को कभी भी वापस देने का नहीं सूचा तुम्हारा वो पुराना आइबी बनना, मेरे वश्का नहीं है इसलिए अब मेरे जिनी से क्या फाइदा जिसे मैंने हमेशा प्यार किया वो जैसी भी मुझसे नफरत करती है I'm sorry I'm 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 लुक जोएबी ने आपी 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 कर दो णो एदित क कि अधगा से का इंग सकॉई कर दो खर लtoi खगा ग। हुट हочки, है बी ये Öarity झाल फिटने भी यूर! मुझा हुट! यह जग जगो दिया यह बडेए आइडेंटिफाइ करने के लिए गले हुए A.B. के शरीर को मेडिकल हॉस्पिटल में ये मेरे बेटे का शरीर है ऐसा ही वीनु की मान ने कहा था A.B. और वीनु के साथ में बनाए हुए टेटू और आइडेंटिकल ब्लड ग्रुप्स इन सब से A.B. की मौत वीनु के नाम पर हो गई ये आधा सच तो बिलकुल है इट वोज इन फैक्ट कॉइट अ ब्रिलियंट प्लान लेकिन अभी भी जवाब नहीं मिला ऐसा आप लोगों को मानने से कोई फैदा नहीं A.B. के हाथ में ये सारा पैसा कहां से आया और शुड़ा ऐसे A.B. के हाथ में जो जाली नोट थे वो से कहां से मिले वेनू, तम्हारे इंटरनेट कैफे में जो पैसा चुपाया गया एक करोड पिछत्तर लाक रुपया वो फेक करंसी है ग्रेड वन, काउंटर फीड करंसी तुझे या शान को या जेसी को ये बात बिलकुल भी समझ में नहीं आई तुम लोग अबी को बिलकुल भी नहीं समझ पाए क्रिस्टफर मोरिया का बहुत पैसा उसके पास से वो भी उसी का ही एक आदमी है क्रिस्टफर से वो पैसा लेगा और तुम्हें अपना लाइफ पार्टनर बनाएगा ऐसा उसना सोचा था ये जाली नोट है इन्हें कैसे यूज़ करना है ये जानना उसके लिए जरूरी था और वो जानता था कि अगर वो पकड़ा गया तो न सिर्फ वो बलकि सारे लोगों को बहुत भारी पड़ेगा तो हुआ ये कि तुम्हारे हाथों से जो पैसा मिस हुआ वो क्रिस्टफर का था और वो एवी को ढूंड रहा था पैसों को ढूंड रहा था इस वक्त आप लोगों के हाथों में पैसा है और एक बात और एवी की वज़े से तुम सब एक बड़े औरगनाइस्ट कैम रेकेट का हिस्सा बन गया है लेकिन उसका जो मर्डर हुआ वो तुम लोगों के रूल की वज़े से हुआ ऐसा मैं मानता हूँ और इस डर की वज़े से एक के बाद एक तुमने बहुत सारी गल्तियां की और मैं तुम्हें फंसाना नहीं चाहता क्योंकि इस वक्त तुम्हारी उमर बहुत ज़्यादा नहीं है तुम वो पैसा यहां पर रखकर तुम लोग जा सकते हो क्लेम नहीं किया बलकि एक बैग में कुछ रुपया रिकवर किया ऐसे एफायर दर्ज कर दूँगा और यह यहीं खत्म कर सकता हूँ बट मेक इट फास्ट बेफोर आई चेंज माइंड क्योंकि आज डेविड इब्राहिम ने तुम लोगों पर दया दिखाई है लेकिन कर क्रिस्टफर और देश की जुड़ी शरी दया नहीं दिखाईगी गो आण वीनू लीव दमनी टेक यूर फ्रेंज और गो होम इसके बाद किसी भी तरकी कोई बात नहीं होनी चाहिए इन रिटन आई गिव यू माई वर्ड तुम्हें ढूंटे हुए कोई भी नहीं आएगा गुद नाइट विनू जब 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 अभी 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 शान तुझे हम सारी बाते बताना चाहते थे लेकिन हम लोग गाड़ी रोक दे यार शान बता रहो ना ऐसा होगा हमने कभी सोचा नहीं था मैं तुम्हाड़ी रोक दे हमने अभी सारे पैसे किसको दिये हैं क्या हम अभी सारे पैसे किसे दे कर आ रहे हैं डेविड इब्राहिम सर को कौन है डेविड इब्राहिम यह यह तुम क्या कह रहे हो तुम भी तो साथ में थे डेविड इब्राहिम आईपियस क्राइम ब्रांच उनके साथ हमारा परीचे सिर्फ एकी रात में हुआ और जो आदमी हमें जानता है उसने हमारे साथ कितना वक्त बिताया और हम यह कैसे यकिन कर ले कि वो पुलिस वाला ही है इस बात का क्या सबूत है 1 करोर 25 लाक्स पूरा पैसा है हपी न्यू यर ख्रिस्टफर पूरा पैसा है कर दो लाक्स झालक्स यदा न्यू या कर दो यजर कर दो लुदा कर दो समय टुदा साथ कर दो समय झाल झाल